लास्ट इस्टेज पर जा रहा है तिक है आज साथ हमारी ग्लास का लास्ट ओपिकों बताना एक बर कहां तक पहुंच केते हैं उसमें यही कर रहा है यह वाला टाइप हमने का चलो नेक्स टाइप लिको जब समुह से टाइप नमबर सेवन हो जब समुह से कुछ व्यक्तियों की संख्या ग्याद करनी हो कोशन लिखेंगे समुह से कुछ व्यक्तियों की संख्या ग्याद करनी हो कुछन लिखेंगे किसी कख्षा के साथ चात्रों का किसी कख्षा के साथ चात्रों का ओसत भार पच्पन किलोग्राम है यदि लड़कियों का ओसत भार पचास किलोग्राम और लड़कों का और लड़कों का ओसत भार 65 किलोग्राम हो तो कख्षा में कख्षा में लड़कियों तथा लड़कों की अलग अलग संख्या बताईए मैंने आपको एक ऐलिगेसन मेथट समझाया था लाश्ट वाले चेप्टर में मैंने आपको एक कंडिशन प्रताई थी कि जब किसी प्रस्ण में आपको दो अलग-अलग सिच्वेशन दे रख्यों और उन दोनों की ही एक कंबाइन सिच्वेशन दे रख्यों तो आप उठाके ऐलिगेसन मेथट लगा दोगे जैसे इस कोश्चन में भी क्या क्या रख्या है कि 60 बच्चों की एक कक्षा है अब 60 बच्चों की कक्षा में कौन-कोन होंगे लड़के भी होंगे और लड़किया भी होंगे ठीक है जिनका ओसत बाहर कितना है 55 किलोग्राम है तो यह तो आगया पूरी कक्षा का जिसमें कौन-कोन सम्मलीत है लड़के भी है और लड़किया भी है फिर कोशन में कह रहा है कि लड़कियों का उसत बाहर कितना है पचास यही तो कह रखा है कि लड़कियों का उसत बाहर कितना है पचास लड़कों का उसत बाहर कितना है तो यह उनका अलग अलग दे दिया कि लड़कों का उसत बाहर कितना है पैसट और पूरी कक्षा का कितना है पच्पन तो फूरी कर्षा में कौन-कौन होगे लड़किया भी होंगी और लड़की और जो कंबाइन रहता है उसे हमका रखते हैं बीज में पचास में से पच्पन घटा होगे पांच और 65 में से पच्पन घटा होगे तो दस तो पांच एकम पांच पांच दुनी दस तो लड़की और लड़कों का रेसो कितना आगया दो रेसो एक तो मैंने आपको बताया था कि जो नंबर रहेगा वो जो जिसके नीचे नंबर है वो उसी कही रेसो रहता है ठीक है तो डोनों का रेसो का उफूद्ट कितना इन को सभी था चाट्रों की तो बात कर रहा है lesson chicken locking था टू पूछ बूल्झा की अलगलक संखिया बताओ अब देखो लड़कों कानाु पात कितना है एक और एक की वैल्य कितनी है ज मतलब लड़के कितने है blee узна twose two लड़कि श्या कितन लड़कें होता था लड़कों की अलग-अलग संख्या बताओ, उसका ज्धान रखना है, यह आपको हर चैप्टर में एक टाइप जरूर मिलेगा, एलिगेस्व रखना, और एक तो पूरा चैप्टर याएगा, निक्चर एन एलिगेस्व करके, लिखो, किसी कारियाले में, इस बार सब्कान सरान अचीए, किसी कारियाले में अस्ती करमचारी हैं, जिनकी ओसत आईउं पचास वर्स है, जिनकी ओसत आईउं पचास वर्स है, यदि पुरुस करमचारियों की ओसत आईउं चववन वर्स पुरुस करमचारियों की ओसत आईउं, चववन वर्स और महिला करमचारियों की, महिला करमचारियों की ओसत आईउं अड़्तिस वर्स हो, तो करमचारियों की अलग-अलग संख्या बताईएं, देखो करमचारी हैं, जिन में पुरुस हैं, और उने महिलाएं हैं, ठीक है, यहां देख लो, देखो जब मैं सवाल कराया करू ना हमेशा बोट पे देखा करू, कि नौट करने करना, इन बाहरा में मिल जायेगा, और उस करमचारियों की ओसताईओ कितनी हैं, करमचारियों की कितनी हैं, और पूरे करीकार्याल्य की किरदू के औस सताईओ की रखी हैं, पचास तो घ्यान रखना जो बीच वाली मतलों overall दे रखा है वो सेंटर में रखना है और जो उनका अलग अलग है वो उनके साथ रखना है अच चवन में से 50 गटा होगे और 38 में से 50 गटा होगे बारे चार एकम चार चार तिया तो पुरुस और महीला करमचारीों का अनुपा पविछ बात एक अनुपाथी कितना चार और चार की वैल्यू कोश्टन में कितनी है असी तो एक कि वैल्यू कितनी आजएगी बीस कैसे आएगी चार दुनी आज़ से ठीक हमसे पूछाए कि दोनों की अलग अलग पो पुरुस करमचारी ओं कर रिस्तों कितना है तीन अब ती स्क्रम्चारी महिलाएं एक क्लब में एक क्लब में सभी सदस्यों की ओसत आयू एक क्लब में सभी सदस्यों की ओसत आयू तीस वर्स है उनमें पुरुष सदस्यों की ओसत आयू उनमें पुरुष सदस्यों की ओसत आयू चोंतिस वर्स और महिला सदस्यों की और महिला सदस्यों की ओस्त आयू 26 वर्स है कारियाले में किलब में महिला सदस्यों से और उस सदस्यों का अनुपात याद कीजिए अब जिको कोश्चन हमारा आगे हमें जर्वती निये सोल करने की जितना यहां आ गया वो ही आ जाएगा कारण क्या रहा इसका क्योंकि उसने करमचारियों की संख्या हमें बताई नहीं इस कार्टिंग में तो कुछ बोला नहीं कि इंतने करमचारी हैं या इतने पुरूस हैं इतने महिला हैं ऐसा तो कुछ बिया नहीं तो हम आगे सोल भी नहीं कर सकते लेकिन अगर तुमसे रेसो पूछ रहा है तो भी निकाल सकते हो तुमसे प्रतीसत पूछा है तब भी निकाल सकते थे अगर इसी कोश्चन में तुमसे पूछ ले कि कारियाले में महीला करमचारियों का प्रतिस्त बताओ तो कितना आएगा अगर कोश्चन पूछ ले कारियाले में महीला करमचारियों का प्रतिस्त बताओ ये तो तुम्हें बताए देखो, यहां पे male, race or female कितना है? One, race. One है, मतलजभ महां एक के अनुपात में महिलाएं हैं, और एक के अनुपात में ही पुरुस हैं. तो total संख्या कितनी हो गई? दो हो गई, वillah एक महिला के अनुपात है, पुरुष का तो टोटल कितना हो गया तो जिन में से महिलाएं कितनी है महिलाओं की संख्या तो हमें भी नहीं है ना लेकिन अनुपाद तो दे रखा है तो महिलाओं का अनुपाद कितना है एक टोटल कितना है दो और गुना तो अगर परतीसत पूछ लेता तो आंसर क्या आजाता परतीसत और वैसे भी यह तो तुम्हें करने की विज़रत नहीं है यहां पर अनुपात कितना रहा है एक अनुपात है कि मतलब मेल और फीमेल क्या है इक्वल रेसो में है अगर रेसो इक्वल है तो परसंटेज भी इक् 50 50 रहेगा आदे आदे ही तुम है दोनों ठीक है मकलब कहने का यह है कि जब आपसे कभी परसंटेज पूछ ले आपसे रेसो पूछ ले तो आपको नंबर्स की जरुवत नहीं पड़ती है जैसे पिछले कोशन में हमें दे रखाता था ना कि इस अनुपात का यूग कितना अस अपसी है इस वाले कोशन में कहीं नहीं दिया क्यों क्योंकि उसे जरुवती नहीं थी क्योंकि उसे पूछ रही रेसो या परसंटेज था तो परसंटेज जो है वो इस वेसों से डारेक्ट भी निकल जाता है जैसे अगर मैं आप लोगों से पूछ हूं इसी प्रस्ट में जो पूरुष केंडिडेट है उनका प्रतिसत कितना है कि पचासी आएगा इसका किस वाले का 35.35 आएगा पूरुष कितने है तीन है ना ठीक है तोटल कितने है तीन और एक चार और कुना 75 आएगा महिलाएं कितनी है अब 75 में से 100 बटा तो 25 बचेगा मतलब कहने कहीं है कि अगर हमें परतिसत निकालना होता है तो हमें इस नंबर की कभी कभी जरूत नहीं पड़ती जैसे इस प्रस्ट में दिया ही नहीं था हमें नंबर किसी संस्था के किसी संस्था के सभी करमचारियों का किसी संस्था के सभी करमचारियों का ओसक वेतन शे हजार है जिन में कि भारह अधीकारियों का ओसत वेतन कि यही बारे अधीकारियों का ओसत वेतन 40,000 कर तथा कि सेज करमचारियों का ओसत वेतन सेश करमचारियों का ओसत वेतन चपन सो रुपे है सेश करमचारियों का ओसत वेतन चपन सो रुपे है संस्था में करमचारियों की कुल संख्या व्याद कीजिए अब सभी करमचारियों का उसत काएगा बीच में जिनमें दो लोग है कि बारा तो है अधिकारी कि बारे अधिकारियों का उसत वेतन कितना है चालिस अजार और सेश कितना है मतलब जो बचे हुए करमचारी है उनका कितना है चालिस में से चालिस अजार गए कितने चोंतिस अजार और चपन सो में से चालिस अजार गए चार सो मतलब अधिकारियों का अनुपाद कितना आ जाएगा ये वाला और करंचारियों का कितना आएगा ये वाला भी कट जाएंगे नंबर जैसे दो जीरों से दो जीरों कट गए 4-1 चार अट और चार पंगे मतलब वहां पर सस्था में अधिकारियों का अनुपाद कितना है एक और करंचारियों का अनुपाद कितना है 85 टोटल करंचारी कितने हो जाएंगे 86 हो जाएंगे के नहीं अब आपको बताओ कौन सा नंबर दे रखा है यहां पे अधिकारियों की संख्या दे रखी है न कितने हैं 12 है और अधिकारियों का अनुपाद कितना है तो इस एक अनुपाद की वैल्यू कितनी है बारा है के नहीं तो अगर एक अनुपाद बराबर है बारा के तो च्छी अनुपाद कितने के होगा बारे गुना च्छी बारा चिक बातर का सुरी आप से क्या पूछा है थे इस करमचारी पूछा है न तो सेस करमचारी कितने है कशा सिय है न तो आप 1025 50 की सीरोय हशी डू अहीं होंगे अगर आप से इस ौशासर न में फुल करमचारियों की संख्या कितनी है तो हम यहाँ बारे में गुना कर देते किसकी? 86 की या फिर 85 निकाल के इसमें बारे और जोड़ते थे तो यह चीज देखनी है कि रेसों कितना आ रहा है ठीक है? रेसों से आपको तीन चीजे मिलेगी पहली चीज मिलेगी कि पहले वाला व्यक्ती कितने के अनुपाद में है दूसरे वाला व्यक्ती कितने के अनुपाद में अब जब पहले और दूसरे दोनों का मिल जाएगा तो दोनों का योग कितना आ रहा है तीसरी चीज आपको देखनी है कि आपको प्रस्ण में संख्या कौम्सी दी गई है पहले वाले की दी गई है दूसरे वाले की दी गई है दोनों की कंबाइन जैसे अब तक के कोश्चनों में क्या रहा था दोनों की कंबाइन आ रही थी टोटल संख्या आ रही थी इस बार क्या कर दिया कि टोटल ना देखे उसने क्या कर दिया अधिकारियों का अनुपात और संख्या देदी तो अधिकारियों का अनुपात कितना है एक संख्या कितनी है वारा तो इससे ही तो कंपेर करोगे भई चीजों को एक दूसरे से ही तो कंपेर किया जाएगा टोट यह जरूर ही नहीं है हर कोश्चन एक ही तरह से सौल हो तरीका ही तो सेम है लेकिन कोश्चन में हमें गिवन क्या है वैल्यू डिमांड क्या है कोश्चन की वो तो देखनी पड़ेगी नेक्श्ट चात्रों की दो कक्षाएं चात्रों की दो कक्षाएं ए और बी मिलाने पर चात्रों की दो कक्षाएं ए और बी मिलाने पर जिनके ओसत अंक क्रम से पच्चिस और चालिस हैं जिनके ओसत अंक क्रम से पच्चिस और चालिस हैं समग्र का ओसत पच्चिस और चालिस हैं समग्र ओसत समग्र मतलो टोटल कम माइंड होके समग्र ओसत पीस हो जाता है कक्षा ए और बी के चात्रों का अनुपार्थ याद कीजिए तो मैं पता है ए और बी दो कक्षाएं मिलाई गई है जिनका अलग अलग ओसत है पच्चिस और चालिस जब इन दोनों को मिला दिया गया तो शिकमांच का अठा है बीच में पत्चिस में से 30 गए पाच इकम पाच पाच डूमिटरस डश रेस वो पूचा है यही था लिखो और लिखो प्रूर्ठ बेगा इसका डाउट टैग रटकेगा किसी खरुक्श करुक्त किसी किरकेट टीम के 11 खिलाडियों की ओसतायू दो महिने बढ़ जाती है जब उनमें से ग्यारे खिलाडियों की उसत पायू दो महीने बढ़ जाती है जब उनमें से दो खिलाडियों जब उनमें से दो खिलाडियों जिनकी आयू अठारे वर्स और बीस वर्स है अठारे वर्स और बीस वर्स है के इस्थान पर दो नए खिलाडियों को ले लिया जाता है नए खिलाडियों की उसत आयू बताईए देखो कोशन में तुम्हें दिया हुआ था भाई क्या है बता हुज़रा के टीम के ग्यारे खिलाडियों की उसत आयू दो महीने बढ़ जाती है जब उस में से और है तो है नए खिलाड़ी की आयू कितनी वही अथारा प्लस ब्स ब्स मैंने गई क्लस माईनस और व्रद्धी और कमी थी को प्लस कितने मां की और किंटू संक्ष्या कितनी है नए व्यक्ति का भार या आयू कुछ भी हो सकता देखो यहां पर आयू है तो आयू लिख लो भार है तो बराबर जाने वाले का भार प्लस माइनस व्रद्धी या कमी इंटो संख्याएं ठीक है यह प्लस माइनस का रोल क्या है कि अगर व्रद्धी हो रही है तो प्लस करोगे कमी हो रही है तो माइनस करोगे यहां पे तो व्रद्धी तीर वह हमने क्या लिया यह प्लस कौन सा है जानने वाला अगर एक था तो सीधा सीधा लेते जाने वाले दो हैं तो दोनों आ जाएंगे तो यह बन जाएगा आपका के question mark बराबर 18 उर 20 अब क्योंकि देखो यह जो है यह संक्याती वर्सों में प्लस और यह संच्च आए किसमें महीनों में तो दो गुना क्या रेक आएगा 22 और यह किसमें आएंगे मन्त में मतलब जो जाने वाले रहती हैं उनकी टोटल आयू जो है वो 38 वर्स और 22 महीने है हमें क्या बताना है होसत बताना है तो किस से डिवाइड गर दें दो से अब 38 क स्थमां का अधा कितना होगा और यही तुर्しました All чका Неari जें संवें अगर तुमैं को पूरा वर्सों ने कनवर्ट करते तो बात में तुम्हें महीनों में चेंज करना पड़ता आगर तुम हमें महीनों में निकल करते हैं अगर मैं हा लेन उन दो में औरस निकालने पड़ते टाइप नमबर एट उन्निश वर्स ग्यारे मीन है जब बीच की कोई संख्या ग्याद करनी हो जितने भी टाइप बच रहे हैं इस चैप्टर के वो सारे आसान है जान रहे हैं सबसे आसान टाइपों में से यह हैं कोई संख्या ग्याद करनी हो पूर्शन लिखेंगे पहला अ हमारे संख्याओं का अउसत्थ 20 है जिन में प्रथम पांच संख्याओं का अउसत्थ अठारे तथा प्रथम पांच संख्याओं का अउसत्थ अठारे तथा अंतिम तथा अंतिम छे संख्याओं का अउसत्थ 22 है च्छटी संख्या ज्याद कीजिए इसला कोशन में करा देता हूं ठीक है पहले बेसिक समझो पुष्टन में कहा है कि बारे संख्याओं है ठीक है अब वो बारे संख्याओं कुछ भी हो सकते हैं मैं मालेता हूं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ज्यारे बारे ये बारे संख्याओं हैं अब इनका उसत्थ कितना है मतलब एक से लेके बारे संख्याओं का उसत कितना है 20 है योग कैसे निकालते हैं आपको मैंने बताया था कि उसत बराबर क्या होता है कुल योग बटे संख्याएं या कुल संख्या और अगर हमें योग निकालना हो तो योग बराबर होता है ओसत गुना संख्याएं यहीं तो होता है अब हमें कुश्चन ने ले रखता है कि बारे संख्याओं का उसत कितना है 20 है और मैंने आपको बताया था कि अगर कुश्चन में तुम्हें कहीं ओसत दे रखता है तो तुरंट उसका क्या निकाल लेना योग निकाल लेना ठीक है तो बारे कुना 20 कितना मतलब जो मौतो बारे संख्या है उनका optal कितना है दो इस चालीस है आगे बताओ और सबीन गार अब प्रताम पांच कौन सी होंगी पहली दूसरी दीसरी चोथी और मतलब इनकी बात कर रहा है वह बात प्रत prisati कeze कितना है तो पांच गुना तो परतम पांच का योग कितना होगा नप्य होगा के नहीं कह रहा है अंतिम छह संख्याओं का उसत कितना है 22 अब अंतिम छह कुन सी एक, दो, तीन, चार, पांच, छह अब इनका योग उसत कितना है 22 और 22 शिक्का कितने होते है एक सो बत्थिस पूचा क्या है आपसे छटी संख्या बताईए यही पूचा है ना मुझे बताओ बची कौन सी संख्या है छटी बच लिए ना क्योंकि पहली दूसरी तीसरी चोथी पांच नी और यह कौन सी संख्या है छटी संख्या है ना अब अगर मैं टोटल संख्याओं के योग में से इन दोनों योग को निकाल दूँ तो कौन सी संक्या आ जाएगी 30 आ जाएगी तो मैं कह सकता हूं कि 240 माइनस 90 माइनस 132 अब ये 132 और 90 कितना हो जाएगा 222 हो जाएगा कि नहीं तो 222 माइनस करना है किस में से 240 कितना बचेगा अब ये हर बार नहीं करना है हमें ये तो भई संक्याएं कम है कर लिया अब यह आ जाता 28 संक्या होगा या 45 संक्या हो तो 45 संक्या होगी तोड़ी न बनाएंगे हमें क्या करना है टोटल योग में से जो दोनों को योग है अलग-अलग योग है उसको प्लस करके और टोटल में से माइनस कर देना है ठीक है बात किलियर है कि टोटल योग में से जो अलग-अलग योग है उन दोनों को जोड़के माइनस कर देना है आंसर आ जाएगा इसमें दो टाइप बनते हैं एक तो ये टाइप है कि जब बीच वाली संख्या जो उसने पूछी होगी उसे छोड़ेग और एक टाइप बनेगा जो संख्या वो पूछता है उसे दो बार कल्कुलेट कर लेता है वो इसके बी टाइप में बढ़ेगी चाहिए तो आप लिख सकते हो कि जब बीच की कोई संख्या ग्याद करनी हो उसका एटाइप लिए एक किताब में भी तुम्हें ऐसी मिलेंगे नेक्स्ट कुशन थे पीस संख्याओं का उसर्थ इस संख्याओं का उसर्थ पंद्रे है प्रथम बारे संख्याओं का उसर्थ अठारे प्रथम बारे संख्याओं का उसर्थ अठारे और अंतिम साथ संख्याओं का उसर्थ और अंतिम साथ संख्याओं का उसर्थ जा रहे है तेहरवी संख्याओं याद कीजिए अब कोश्चन में देखो दिया है पंद्रे संख्याओं है और जिनका उसर्थ कितना है पंद्रे दूनी तीन सो हो पदलर तोटल संख्याओं का जो योग है वो तीन सो है पहली वारे संख्याओं है यहीं आ हिन्व पर्थम बारह का उसर्थ कितना है अठारा तो बारे गुना कितना हो जाएं के उस नो їं भातुए है अतिम कितनी साथ का उसत्कितना है यह यह पंद्रह संख्या जाता होगी उपर कम है 7 का ओसत कितना है 14 और 11 सत्वे मैंने कि कम भाइन वाले उसद में से इनका योग माईनस कर देना पहले तो इनका योग कितना आ गया 7 और 6, 13 का 3, 7, 8, 9 और दो नो का अंतर कितना है और संख्या बिदी को कौन सी वेचा रहे होगी तेरे और टेरे के बाद कितनी है साथ ही ना साथ यह संख्या यह यह कोंसी यह हो फीक है थार्ड बोस्टन लिखेंगे 24 संख्याओं का उसत 25 है 24 संख्याओं का उसत प्रथम पंद्रे संख्याओं का उसत 20 प्रथम पंद्रे संख्याओं का उसत 20 तथा अंतिम आठ संख्याओं का उसत 35 है 35 अंतिम आठ संख्याओं का उसत 35 है 16 संख्याओं कीजिए आठ संख्याओं का उसत कितना है पच्चिस तो योग कितना होगा 600 गुनागर्नी बताई थी देखो यह 25 का डबल हो जाएगा पचास और चोविस का अदा कितना हो जाएगा बारे और बारे पंजी कितने होते हैं और 60 छे सो आगया पर्थम कितनी संख्याओं है 15 तो पर्थम 15 का उसत कितना है तो 15 दूनी भी पाद में लगाहँ एँश पर यह सोचो कि 15 की बीच ना करना है यह सोचलो 15 की दो से गुना करनी है और जितनी जीरो छोड़ रहे हो तो यह बाद में लगा देना भूलना मत सोरी ठिक है तो ये कितना हो जाएगा आपका चाओं तो भुना कर लो 85 की 40 की 0, 244, 28 हाँ ठीक है 28 ठीक है अब हमें तो दोनों जोड़नी है तो ये कितना हो जाएगा 58, 24 की 24 संख्यां कितनी थी 600 यहां कितनी मिली है नятиशी मिली है बची कौन सी वह बच रही अब जो दोनों का डिफरेंस आएगा वोई हमारा क्या हो जाएगा 600 में से 500 सी घटाओगे सम्वाल नंबर एक और होगी टाइप चेंज करेंगे यहां क्या होता है यहां वो संख्या छूट रही है जो हमें निकाल ली होती है जो नेक्स टाइप आएगा ना इसका वहां जो हम रहा हुआ नंबर हो जाता है फिर हो हमारा अंसर होता है क्योंकि वहीं संख्या दो पार कल्कुलेट होती है बताऊंगा जैसे मैं इसमें बताया था पहला को मैं कोश्चन लिखो अभी पहले इसी कहीं लिखो ग्यारे संख्याओं का उस्थ 12 है फिर टाइप चेंज करेंगे पंद्रे तथा अंतिम चार संख्याओं का उस्थ तथा अंतिम चार संख्याओं का उस्थ आठ है अंतिम चार संख्याओं का उस्थ आठ है साथवी संच्याग्याद कीजिए साथवी संच्याग्याद कीजिए जैसे मोबाईल पे चला गए खिए हम जीरो पॉइंट सैवंट वैप स्पीड आते हैं नहीं यूट्व तो रिवर्स में भी चलते हैं 0.75 0.50 तो उसी तरीके से question बोलने पड़ेंगे 0.75 की split हो जाएंगे वैसे तो उनमें calculation ही करनी है क्योंकि उसने कह रखा है कि x संख्याओं का उसत y square है तो योग कितना आ जाएगा x y square इसमें होता क्या है फुल संख्याओं का उसर बताओ यह बन जाएगा x y square plus y x square बटे x plus y तो इसमें से x y को मन ले लेते हैं बचेगा x plus y और नीचे भी क्या है x plus y तो इसमें बचेगा बचेगा प्रेट नीचे है झाल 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 झाल